नमस्कार मैं हूँ स्वाती तो ये सही कदम क्यों था अब देखिए निवेश अलग चीज़ है और इंशॉरेंस अलग चीज़ है इंशॉरेंस का काम क्या है इंशॉरेंस का काम है किसी भी अन्होनी अंचाही दुरघटना या घटना के रिस्क को कवर करना जैसे की टर्म प्लान कल को मुझे कुछ हो जबकि निवेश का काम क्या है हमारे पैसे को बढ़ाना हमें अमीर बनाना तो इसलिए दोनों को अलग रखने में ही समझदारी है कुछ कंपनिया कुछ नहीं सारी कंपनिया जितनी भी इंशॉरेंस कंपनिया है वो दोनों को मिला के निवेश और इंशॉरेंस को मिला कर प् आज भी तो मैंने इसके बाद से इस एक policy के बाद से मैंने कभी भी निवेश और insurance को मिलाया नहीं उस वक्त लिया था क्योंकि tax saving का purpose था वो purpose पूरा हो गया लेकिन ये समझ में आ गया कि इस तरीके की product में ज्यादा पैसे लगाना समझदारी कताई नहीं है तब से लेके आज तक मेरा निवेश अलग है और जब भी insurance की जरूरत हुई मैंने एक policy ले ली जरूरत के हिसाब से लेकिन मैं जानती हूँ कुछ ऐसे लोगों को जिनके पास एक, दो या तीन, चार नहीं 15, 15, 20, 20 policy लेकर बैठे हैं और सोचते हैं कि निवेश कर रहे हैं और इसी निवेश से वो अमीर बन जाएंगे आप बताइए आपके पास कितनी policy है अगर आपको सोचना पढ़ रहा है तो जाहिर सी वात है कि 5 से ज्यादा policy आपके पास है अगर 5 से ज्यादा policy आपके पास है तो तुरंत किसी जानकार के पास जाएए और इन सारी policies का मुआयना कीजिए कितनी बंद करनी है उसे बंद कर दें जो पैसे उससे मिलते हैं और जो प्रीमियम आगे चलती है आप बचाएंगे उस पैसे को आप अमीर बनने के लिए निवेश कीजिए आप हैं मेरे यानि स्वाती के साथ और हम हैं अमीर बनने के सफर पर आप हैं